नमस्कार दर्शकों, मेरा नाम है ज्योतिषाचार्य मधुसूदन गोस्वामी। आज मैं आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से बताऊंगा कि गणेश चतुर्थी क्यों मनाई जाती है, इसके पीछे हमारा वैदिक कारण क्या है, इसके पीछे हमारा पौराणिक कारण क्या है और इसके पीछे हमारा आज का आधुनिक कारण क्या है। वैसे तो गणेश जी को सभी जानते हैं, बहुत ही खुशमिजाज, चंचल प्रवृत्ति, हंसी मजाक करने वाले और नटखट किस्म के हमारे यह देवता माने जाते हैं। आप सभी जानते हैं कि गणेश जी को गौरी पुत्र भी कहा जाता है, पार्वती पुत्र भी कहा जाता है या शिव का पुत्र कहा जाता है। तो यह गौरी और शिव यानी कि भगवान शिव और माँ पार्वती की संतान है। गौरी के मैल से उत्पन्न हुए, यानी कि उनके मैल से उत्पन्न, कई जगह कहा जाता है कि उनके मैल से उत्पन्न हुए हैं, कई जगह कहा जाता है कि गणेश भगवान जो हैं वो गौरी जी ने स्वयं एक आभास किया कि मुझे एक पुत्र संतान चाहिए, तो इस तरीके के एक उन्होंने प्रतिमा बनाई जो बाद में गणेश जी का रूप धारण करती है। बहुत सारी ऐसी कुछ कथाएं हैं, लेकिन गणेश जी को माना जाता है कि यह बहुत ही बुद्धिशाली हैं। इनकी बुद्धि और इनकी विवेक के सामने कोई भी प्रकृति में ऐसा जीव या कोई भी मानव या कोई देवता नहीं है जो इनकी बुद्धि का सामना कर सके, क्योंकि बहुत ही चतुर, बहुत ही बुद्धिमान ये माने गए हैं। और इनकी लेखनी को बड़ा शुद्ध और साफ माना जाता है, यानी कि जब ये लिखते हैं तो बहुत ही साफ लिखते हैं, सुंदर लिखते हैं, स्वच्छ लिखते हैं और बिना किसी गलती के लिखते हैं। तो इसलिए कभी-कभी आपने इनका कोई पोस्टर या ऐसी मूर्ति देखी होगी जिनके अंदर वो कमल की एक डंडी लिए हुए हैं और उससे कुछ लिख रहे हैं। तो गणेश जी को लेखनी के रूप में भी बड़ा माना जाता है। और दीपावली के दिन भी इनकी पूजा बहुत ही अच्छे तरीके से मनाई जाती है, क्योंकि यह रिद्धि और सिद्धि के दाता हैं। गणेश जी रिद्धि सिद्धि के दाता क्यों हैं? क्योंकि इनकी जो पत्नियां हैं वह दो पत्नियां हैं, एक का नाम रिद्धि है और एक का नाम सिद्धि है। तो गणेश जी को अगर हम देखें तो वैसे तो कहा जाता है कि आदि गणेश, आदि गणेश का मतलब क्या है? ना तो वो कभी पैदा हुए हैं और ना ही कभी उनका अंत हुआ है। जब से सृष्टि चली आ रही है तब से आदि गणेश रहे हैं। हाँ, उन्होंने कभी शरीर रूप में जन्म लिया गणेश के रूप में, वो एक अलग बात है, परंतु आदि गणेश इस प्रकृति से शुरू से ही चले आ रहे हैं, अपने जन्म से पहले से ही वह जीवित रहे हैं, यानी कि संसार में वो रहे हैं। लेकिन हम पुराणों की अगर बात करें तो यहाँ पर कई बार तो कुछ मतभेद है, जैसे कि शिव पुराण में ये कहा गया है कि भाद्रपद की कृष्ण चतुर्दशी को गणपति जी का जन्म हुआ, लेकिन गणपति पुराण में ये कहा जाता है, गणेश पुराण में कहा जाता है कि भाद्रपद की चतुर्थी को भगवान कृष्ण का, भगवान गणेश जी का जन्म हुआ है। तो यहाँ पर अगर हम 2022 की बात करें तो 31 अगस्त 2022 को भाद्रपद की शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी को यहाँ पर गणेश जी की चतुर्दशी मनाई जाएगी, जिसे गणेश चतुर्थी कहा जाएगा। और यह जो पूरी पूजा है यह लगभग 9 से 10 दिन रहती है। कभी तिथि ऊपर नीचे हो जाती है, जिसकी वजह से कभी 9 दिन, कभी 10 दिन और कभी 11 दिन भी यह पूजा चलती है। वैसे तो पूरे भारतवर्ष में और पूरे विश्व में इसको बहुत अच्छे तरीके से मनाया जाता है, परंतु महाराष्ट्र के अंदर इसको एक अलग ही रूप दिया जाता है। वहाँ पर एक अलग ही उत्साह होता है और वहाँ पर एक अलग ही वैभवशाली तरीके से इसको मनाया जाता है, क्योंकि वहाँ पर महाराष्ट्र में जैसे कि उज्जैन के अंदर हम भगवान भोले शंकर की अगर बात करें तो वहाँ पर महाकाल को वहाँ का राजा माना जाता है। ऐसे ही गणपति जी को महाराष्ट्र में राजा माना जाता है, एक राज स्वरूप माना जाता है। तो वहाँ पर बहुत ही बड़े-बड़े पंडालों के साथ, बहुत ही बड़ी-बड़ी प्रतिमाओं के साथ और बहुत ही अलग-अलग तरीके से उनकी पूजा अर्चना इत्यादि की जाती है। वैसे तो ईश्वर की प्रार्थना या पूजा आप जो करते हैं अपने भाव से करते हैं, क्योंकि परमात्मा आपका भाव देखता है कि आप उसके उस उत्सव को, उस त्योहार को किस भाव से मना रहे हैं और उसी भाव से वो प्रसन्न होकर आपके ऊपर अपनी कृपा करता है। <clears throat> तो बात करते हैं गणेश चतुर्थी मनती क्यों है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया <clears throat> कि गणेश चतुर्थी भगवान गणपति जी का जन्मदिन है, उस दिन वह पैदा हुए थे, इसीलिए गणेश चतुर्थी मनाई जाती है। और वैसे तो कहा जाता है कि किसी भी महीने के शुक्ल पक्ष की जो चतुर्थी होती है उसको गणेश जी की पूजा करना बहुत ही लाभदायक होता है। गणेश जी बुद्धि के दाता हैं, ज्ञानवर्धक हैं और हर चीज़ से परिपूर्ण हैं, इसलिए उनकी पूजा अर्चना करने से आपके जीवन का जो आरंभ है और अंत है दोनों ही बहुत शुभ हो जाता है। इसलिए किसी भी कार्य को जब हम करते हैं तो हमेशा सबसे पहले गणेश जी की ही पूजा की जाती है, क्योंकि इसके लिए भगवान शिव ने उन्हें वरदान दिया हुआ है कि आपकी पूजा सबसे पहले होगी। अगर आपकी पूजा सर्वप्रथम नहीं होगी तो वह कार्य निर्विघ्न पूरा हो ही नहीं सकता, उसमें कोई ना कोई विघ्न अवश्य आती है। लेकिन अगर आपकी पूजा पहले हो जाए तो आप उसकी रक्षा करते हैं, उस कार्य की रक्षा करते हैं। कोई, क्योंकि कोई भी काम अगर बिना बुद्धि और बिना विवेक और बिना प्लानिंग के किया जाएगा तो निश्चित तौर पर उसमें समस्या आएगी। तो परमात्मा हमें एक संदेश देता है, परमात्मा हमें एक मैसेज देता है कि गणेश जी की पूजा करने का तात्पर्य क्या है। गणेश जी की पूजा करने का तात्पर्य यह है कि आप जब भी कोई कार्य करते हैं तो बिना होमवर्क किए, बिना प्लानिंग के साथ और बिना बुद्धि और विवेक के, बिना एक्सपर्ट एडवाइस के आप मत कीजिए, अन्यथा आपको उसमें समस्या आ सकती है। तो इसलिए गणेश जी की पूजा की जाती है।
बाकी गणेश जी को जब हम किसी की पूजा करते हैं तो हम उनके लिए कुछ विशेष चीज़ें उन्हें अर्पित करते हैं जिनके अर्पण से वह प्रसन्न होते हैं। जैसे कि आप अगर किसी के घर पे जाते हैं और आपको वह मनपसंद भोजन करा दे जो आपको बहुत स्वादिष्ट लगता है, तो आपका मन कितना खुश हो जाएगा। आपको कुछ वो ऐसे वस्त्र दे दें, कुछ ऐसे उपहार दे दें जो वस्त्र आपको पसंद है, उनका कलर आपको पसंद है, या आपको ऐसे उपहार पसंद है जो आपको बहुत अच्छे लगते हैं, अगर आपको वो मिल जाएं आपके किसी रिलेटिव के यहाँ या फिर आप कहीं गए हैं तो वहाँ पर आपको सम्मान के तौर पर वो मिल जाए, तो आपका मन बड़ा प्रसन्न हो जाएगा और आप उनके साथ बड़ा अच्छा व्यवहार करेंगे और आप उनकी हर बात को मानेंगे, वो आपसे कुछ भी करवा सकते हैं। ऐसे ही जब हम परमात्मा की पूजा करते हैं तो हम उन्हें कई बार थोड़ा सा लालच देते हैं। लालच क्या देते हैं? हम उनकी पसंदीदा चीज़ें उनको अर्पित करते हैं, पसंदीदा चीज़ें उनको खिलाते हैं, पसंदीदा माहौल उनको देते हैं, जिससे प्रभु प्रसन्न होकर वहाँ पर स्थापित हो जाएं, वहाँ पर खुश हो जाएं, उनका जाने का मन ही ना करें वहाँ से। और हम तो चाहते ही हैं कि गणपति जी हमारे साथ हमेशा रहें, जिससे हम उनसे अपनी मन चाही इच्छा पूरी करवा सकें। तो गणेश जी को अगर हम भोजन की बात करें तो उनको मीठा बहुत पसंद है, और मीठे के अंदर भी उनको जो मोदक है, जिसको संस्कृत में मोदक कहा जाता है और हिंदी अनुवाद उसका लड्डू होता है। लड्डू वैसे तो किसी भी चीज़ का हो सकता है, लेकिन कहा जाता है कि जो बूंदी का लड्डू होता है या आटे का बना लड्डू जो होता है वह उनको ज़्यादा प्रिय होता है। बाकी आप लड्डू किसी भी चीज़ का बना सकती हैं, मोदक किसी भी चीज़ का बना सकते हैं, चाहे वो खोए का हो, बेसन का हो, आटे का हो, लेकिन वह मोदक रूप में अगर होता है तो भगवान गणेश जी को उसको खाने में बड़ा ही आनंद आता है। बाकी आप उनको पकवानों के साथ भोजन करा सकते हैं, क्योंकि अगर आपने देखा होगा गणेश जी खाने के बहुत शौकीन हैं, उनका पेट थोड़ा सा निकला हुआ है और उसी वजह से क्या है कि उनको लगातार खाना या ज़्यादा खाना अधिकतर पसंद होता है। तो इसलिए गणेश जी को आप अच्छे अच्छे पकवान, सुंदर अपने हाथ से बने हुए अच्छे मीठे कम मसालेदार पकवान अगर आप उनको खिलाते हैं तो वह बहुत ही प्रसन्न होते हैं। लेकिन बिना मोदक के उनको कुछ भी मत दीजिएगा, बिना मोदक के वो कोई भी भोजन जो है वह स्वीकार नहीं करते हैं। भोजन के अलावा अगर आप उनको वस्त्र पहनाना चाहते हैं तो उन्हें दो तरह के रंग बहुत ज़्यादा पसंद है। एक तो उनको हरा रंग बहुत पसंद है, हरे में भी अगर रेशमी हरा है तो उनको वो ज़्यादा प्रिय है। दूसरा, उनको पीला रंग बहुत पसंद है। अगर आप गणपति जी को रेशमी पीले रंग का या हरे रंग का कोई भी वस्त्र उनको अर्पित करते हैं तो उनको बड़ा ही प्रसन्नता मिलती है, बड़े ही वो खुश होते हैं और आपको वो आशीर्वाद देते हैं और आपके ओर अपनी कृपा भी रखते हैं। गणेश जी की जो पूजा है उस पूजा को करने के लिए वैसे तो गणेश जी के लिए हम बहुत सारे मंत्रों का प्रयोग करते हैं, वैदिक मंत्रों का प्रयोग करते हैं, तांत्रिक मंत्रों का प्रयोग करते हैं, बीज मंत्रों का प्रयोग करते हैं, लेकिन सबसे साधारण मंत्र क्या है वो ये है श्री गणेशाय नमः। क्योंकि हर कोई व्यक्ति अगर पूजा पाठ किसी ब्राह्मण के द्वारा नहीं करा सकता है या किसी विद्वान को बुला के नहीं कर सकता है तो श्री गणेशाय नमः इस मंत्र का ध्यान करते हुए भी आप लोग पूजा करते हैं। श्री गणेशाय का मतलब क्या है कि हे गणपति जी, आपको बारंबार नमस्कार है। और नमस्कार करके आप सारी पूजाओं को आरंभ कर सकते हैं। पूजा में स्थापित वस्तुएं आप क्या कर सकते हैं, गणेश चतुर्थी के दिन आप एक सुंदर चौकी या एक आसन बनवाइए। उसको आप जितना भी सजा सकते हैं, फूलों से या पुष्पों से या किसी आर्टिफिशियल चीज़ों से या किसी भी ऐसी चीज़ से जो घर की सजावट से संबंधित होती है, तो शुद्ध पवित्र चीज़ों से आप उनका एक दरबार बनाइए, उनका एक आसन बनाइए। उस आसन पर रेशमी लाल रंग का एक वस्त्र, मखमल का एक वस्त्र आप उस पर स्थापित कीजिए और गणेश जी को उस पर चतुर्थी के दिन स्थापित कीजिए। स्थापित करने के बाद आप उनकी अगर किसी ब्राह्मण को बुला के वैदिक रीति से पूजा कर सकते हैं तो कीजिए, अन्यथा अगर आप नहीं कर सकते हैं तो सर्वप्रथम आप उनको शुद्ध कीजिए। गंगा जल से उनके ऊपर गंगा जल छिड़क कर उनको स्नान कराइए। स्नान कराने के बाद आप उनको एक वस्त्र पहनाइए। वस्त्र कैसा है, जैसा हम अपने शरीर के अंदर बनियान पहनते हैं, ऐसे उनको एक सफ़ेद रंग का कुछ बनियान जैसा कुछ कपड़ा, सूती कपड़ा उनको अर्पित कीजिए। उसके बाद उनको जनेऊ धारण कराइए। जनेऊ धारण कराने के बाद फिर उनको उपवस्त्र पहनाइए। उपवस्त्र माने जो हमें देख, जिस, जो पहनने के बाद हम जैसे दिखते हैं, तो आप उनको सुंदर रेशमी अच्छे कढ़ाईदार या जैसे भी आपकी व्यवस्था बन रही है ऐसे सुंदर उपवस्त्रों को आप उन्हें पहनाइए। उपवस्त्र पहनाने के बाद आप उनको पुष्पमाला या कोई भी धातु, किसी भी मोतियों से बनी माला या कोई भी ऐसी माला, हीरा पन्ना मोती, किसी भी की माला आप उनको पहना सकते हैं, या फिर पुष्पों की माला या दूर्वा की माला भी आप उनको पहना सकते हैं। उनको घास बहुत प्रिय है तो दूर्वा की माला आप उनको पहनाइए। उसके बाद उनका तिलक कीजिए, उनको चावल लगाइए तिलक के बाद माथे पर, और उनको फिर एक मुकुट धारण कराइए। ये सब करने के बाद जब आप उनकी शारीरिक पूजा कर लेते हैं, फिर उसके बाद आप उनको कुछ ना कुछ मीठा नैवेद्य, भोजन इत्यादि कराइए। उसके बाद आप उनको इत्र इत्यादि लगाइए, जिससे उनके शरीर में खुशबू फैले। जैसे सुगंधित रहना हम पसंद करते हैं, ऐसे परमात्मा को भी सुगंध देना आपका कार्य बनता है। तो इस तरीके से उनको आप पूजा इत्यादि करिए। उनको भोजन कराने के बाद आप उनको फल भोजन जो भी आपने बनाया है वो उनको दीजिए। और ये सारी पूजा करने के बाद आप उनको फिर एक तांबूल यानी कि पान खिलाइए, क्योंकि उनको खाना बहुत पसंद है, इसलिए उसके बाद उनको तांबूल भी बहुत पसंद है। तो गणपति जी को आप तांबूल यानी कि मीठा पान अवश्य ही अर्पित करें। उसके बाद उनकी आरती इत्यादि करके अपना कीर्तन इत्यादि उनके साथ आप लगातार कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप गणेश चतुर्थी से लेके और चतुर्दशी यानी कि चौथी तिथि से लेके और चौदहवीं तिथि तक यह दस दिन का एक उत्सव होता है जो भाद्रपद में मनाया जाता है शुक्ल पक्ष के समय पर। कुछ लोग गणपति जी को एक दिन के लिए लेके आते हैं, कुछ लोग तीन दिन के लिए, कुछ लोग पाँच दिन के लिए, कुछ लोग सात दिन के लिए, कुछ लोग पूरे दस दिन तक उनकी लगातार ऐसे ही सुबह शाम पूजा आराधना करते हैं और ग्यारह और दसवें दिन फिर उनको किसी ऐसे जल में प्रवाहित कर देते हैं जो कोई गंदा जल ना हो। जैसे कि आप किसी पवित्र नदी में उनको प्रवाहित कर सकते हैं, किसी साफ नहर में प्रवाहित कर सकते हैं। जैसे महाराष्ट्र के अंदर तो समुद्र है तो लोग समुद्र में जाकर उनको प्रवाहित कर देते हैं। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिए, आप जो भी प्रतिमा लाते हैं वो ऐसी प्रतिमा लाएं जो कि इको फ्रेंडली हो, यानी कि वो घुल जाए, मिट्टी में घुल जाए। कुछ लोग ऐसी प्रतिमा लाते हैं जो पानी में जाकर घुलती नहीं है और वैसी की वैसी बनी रहती हैं, बाद में उनको फिर तोड़ा जाता है, निकाला जाता है, तो उस प्रतिमा का अपमान होता है। इसलिए कोशिश कीजिए ऐसी प्रतिमा लाइए जो कि इको फ्रेंडली हो, उसकी मिट्टी पानी में जाते ही घुल जाए, मेल्ट हो जाए। और कई जगहों पर ऐसी व्यवस्थाएं नहीं है कि जहाँ पर नदी नहीं है या फिर समुद्र नहीं है, तो इको फ्रेंडली प्रतिमा लाने से क्या होगा कि आप उसको घर के ही एक छोटे से टब में या छोटे से बाल्टी में या किसी भी ऐसी जगह पर जहाँ पर आप इकट्ठा पानी कर सकते हैं और उसमें उस प्रतिमा को रखते हैं, तो डेढ़ से दो घंटे के अंदर वो प्रतिमा धीरे धीरे घुल जाती है। और उस जल को आप किसी पार्क में डाल के आ सकते हैं मिट्टी समेत, या आप उस जल को या उस मिट्टी को अपने गमलों में डाल सकते हैं, जिससे आपका उस प्रतिमा का अपमान भी नहीं होगा और वह आपके यूज़ में भी आ जाएगी। तो इस तरीके से आप शुद्ध और पवित्र तरीके से भगवान गणपति जी की पूजा आराधना इत्यादि अवश्य कीजिए, क्योंकि गणपति जी की पूजा करने से आपको बुद्धि विवेक मिलता है, आपको ज्ञान की प्राप्ति होती है, आपको एक प्लानिंग मिलती है जीवन के अंदर आगे बढ़ने की। और मैं आपको बता देता हूँ, गणेश जी का आशीर्वाद जिस व्यक्ति को मिल जाता है उसको फिर जीवन में कभी पलटकर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि वो इतने बुद्धिमान और इतने समझदार देवता हैं कि वो जिसके साथ जुड़ जाते हैं ना, फिर वो व्यक्ति जीवन में कभी गलती नहीं करता है। और हज़ारों लाखों करोड़ों लोगों का जीवन बदलता है इस उत्सव के बाद, क्योंकि उनकी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। पूजा के अंदर आपका भाव जो होना चाहिए वो ऐसा होना चाहिए कि हे परमात्मा, मैं जो भी हूँ सिर्फ आपकी वजह से हूँ। मैं अच्छा हूँ तो भी मुझे स्वीकार है, मैं बुरा हूँ तो भी मुझे स्वीकार है, मेरी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ सब आपकी ही then है। तो हे प्रभु, अगर मेरे अंदर कुछ अच्छाइयाँ हैं तो उसको बढ़ाने की कोशिश कीजिए, और अगर मेरे अंदर कुछ बुराइयाँ हैं तो उसको कम करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि मैं आपका ही बालक हूँ, आपका ही बच्चा हूँ। और पूरे विश्वास के साथ अगर आप उनकी पूजा आराधना करते हैं तो परमात्मा आपके साथ जुड़ जाते हैं और आपके अंदर की हर कमी को वो दूर करके आपकी हर इच्छा को वो पूरा करने की कोशिश करते हैं। क्योंकि जो व्यक्ति परमात्मा को और अपने आप को एक मान लेता है तो फिर परमात्मा आपके जीवन में सफलताएं अवश्य देते हैं। क्यों? क्योंकि परमात्मा भी तो चाहता है कि मैं जिसके साथ जुड़ा हूँ वो खुश रहे, वह प्रसन्न रहे, वह सुखी रहे। क्योंकि वो भी अपने भक्तों की रक्षा इसलिए करता है क्योंकि उसका भक्त अगर खुश रहेगा तो भक्त उसकी उतनी ही पूजा आराधना अवश्य ही करेगा। इसलिए सभी दर्शक इस साल 2022 के अंदर 31 अगस्त 2022 को गणेश चतुर्थी में गणेश जी जरूर लाएं, अपने घर में स्थापित करें, अपने घर को कल्याण करें, अपने घर का, अपने परिवार का कल्याण करें। क्योंकि गण माने सेना भी होती है और गण माने पवित्र भी होता है। तो गणपति का मतलब क्या है कि गणपति यानी कि पवित्रता के पति, यानी कि शुद्धता के पति। और शुद्धता के साथ, पवित्रता के साथ, विश्वास के साथ और समझदारी के साथ अगर आप इस उत्सव को मनाते हैं तो गणपति जी प्रत्यक्ष प्रमाण देते हैं। ये मैंने बहुत सारे लोगों से सुना भी है और समझा भी है और खुद भी महसूस किया है। ईश्वर आपके साथ हमेशा जुड़ा होता है, हम ही उससे दूर चले जाते हैं क्योंकि हमारा जहाँ पर विश्वास कम होता है तो ईश्वर भी हमसे दूर हो जाता है। अगर आप अपने पल पल को ईश्वर के लिए समर्पित कर दें तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि परमात्मा आपकी आवाज़ ना सुने। अरे आवाज़ तो वो सुनता ही है क्योंकि वो तो आपके अंदर है। हम ही बल्कि उसके ऊपर अहंकार के रूप में धारण किए हुए हैं अपने शरीर को। परमात्मा अगर हमारे अंदर नहीं होता तो हम बात ही नहीं कर पाते, हम सुन ही नहीं पाते, हम देख ही नहीं पाते, हम चल ही नहीं पाते। हमारे अंदर प्राण शक्ति अगर निकल जाए तो हम मृत्यु के समान एक मिट्टी बन जाते हैं। तो उस परमात्मा ने ही हमें जन्म दिया हुआ है, उस परमात्मा ने हमारे अंदर ऊर्जा दी हुई है। और उस परमात्मा को अगर हम भूल जाते हैं अपने अहंकार के वश, उसी दिन से हमारे अंदर दुख आना शुरू हो जाता है। तो परमात्मा को विश्वास के साथ जीतिए और उसके ऊपर पूर्ण विश्वास रखिए। ये सोचिए कि मेरे जीवन में जैसा हो रहा है, जो हो रहा है, वो उस ईश्वर की वजह से ही हो रहा है और वो ईश्वर मेरे साथ कभी गलत नहीं कर सकता। हो सकता है कि मेरे अंदर ही कोई कमी है जिसकी वजह से मैं उसको प्रसन्न नहीं कर पा रहा हूँ। तो दर्शकों, इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विश्राम देता हूँ। तो आप सभी को गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत आपको आ, मैं शुभकामनाएं देना चाहूँगा कि आप इस उत्सव को बड़े ही धूमधाम से मनाएं। हर व्यक्ति अपने घर में गणेश जी लेके आए, उनकी पूजा करे। और हाँ, ज़रूरी नहीं है कि आप बाहर से कोई मिट्टी की प्रतिमा लाकर ही गणेश जी की पूजा करें। अगर आप कोई प्रतिमा नहीं लाना चाहते हैं, कोई बात नहीं है। आपके घर में अगर कोई तस्वीर है गणेश जी की, या आपके घर में पहले से ही गणेश जी रखे हुए हैं, जैसे हम दीपावली पर गणेश लक्ष्मी लाते हैं, या फिर आपने कोई ऐसी परमानेंट कोई प्रतिमा रखी हुई है जिसकी आप कई सालों से पूजा कर रहे हैं, तो उनके द्वारा भी आप गणेश उत्सव को मना सकते हैं। उन्हीं की पूजा करके आप उनको बिना विसर्जित किए आप उनकी पूजा कर सकते हैं। विसर्जित वो लोग करते हैं जिनके घरों में मंदिर नहीं होता है, वह कुछ समय के लिए भगवान को लाते हैं, फिर वो विसर्जित कर देते हैं। लेकिन अगर आपके घर में कोई परमानेंट मंदिर है जिसमें आप रेगुलर गणेश जी की पूजा करते हैं, तो उसी प्रतिमा के साथ आप गणेश जी का उत्सव मना सकते हैं। तो मेरी तरफ से आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो, बहुत बहुत शुभकामनाएं गणेश उत्सव की। और मैं भगवान गणेश जी से प्रार्थना करूंगा, शिव पार्वती से प्रार्थना करूंगा कि हे प्रभु, आप सबको वह अपना पूर्ण भक्त समझें और आपके ऊपर अपनी पूरी कृपा करें। तो सभी मंगल कामनाओं के साथ आप गणेश जी की पूजा अर्चना कीजिए और इस उत्सव को मनाइए, तो गणेश जी आपकी सभी मनोकामनाएं पूरा करेंगे। नमस्कार।
सर्वधर्म संगम, धर्म के सच्चे प्रहरी।